नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपकी अपनी चैनल Pharmacy Point में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, रिलेटिव्स हैं, उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें, ठीक है। तो देखिए, कई बार क्या होता है कि हमारे घरों में लोग बीमार पड़ जाते हैं, रिलेटिव्स बीमार पड़ जाते हैं, या फिर हम खुद भी बीमार पड़ जाते हैं, और हमें अगर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में दिखाना है, Govt Medical College में दिखाना है, AIIMS में दिखाना है, या फिर जो भी स्पेशलाइज हॉस्पिटल्स हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे आपका यहाँ पे कैंसर हॉस्पिटल हो गया, वहाँ पे अगर आपको दिखाना है तो अब आप वहाँ पे OPD के लिए online appointment ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए भारत सरकार ने online registration system नाम का एक जो है वो यहाँ पर पोर्टल बनाया हुआ है। और अगर आपने अभी तक अपनी हेल्थ आईडी नहीं बनाई है, जिसको बनाना बिल्कुल फ्री है, तो आप इसको बना सकते हैं। इसको कैसे बनाना है उसके लिए मैं एक अलग से जो है वो मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया है कि आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, ठीक है। तो देखिए, इसका बहुत सारा फ़ायदा है और इसका फ़ायदा क्या है उसके बारे में मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि आपको कैसे बनाना है और इसके फ़ायदे क्या होंगे उसके बारे में हम अलग से बात करेंगे। लेकिन जो आज की वीडियो है इसमें हम बात करेंगे कि आप कैसे online appointment बुक कर सकते हैं। तो आप इस पोर्टल पर चाहें तो अपना रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना होगा और अग, और अगर आपके पास हेल्थ आईडी पहले से है तो आप उसके माध्यम से भी जो है वो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और अगर आपके पास हेल्थ आईडी नहीं है तो आप अपने यहाँ पे मोबाइल नंबर से भी जो है वो आप यहाँ पे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। आज की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप कैसे online appointment बुक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आप E OPD card, payments, lab report, blood availability, ये सारी चीज़ें जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे बुक appointment पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब देखिए, जब आप यहाँ पे बुक appointment पे जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा प्रोसेस आ चुका है, ठीक है। सबसे पहले आपको किस हॉस्पिटल में, ठीक है, किस स्टेट में आपको दिखाना है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद आपको सेलेक्ट मोड ऑफ appointment, ठीक है, आप यहाँ पे ऑनलाइन आप यहाँ पे कंसल्टेशन करना चाहते हैं या फिर आपको या फिर आपको यहाँ पे हॉस्पिटल में विजिट करना है, ठीक है। सेलेक्ट appointment डेट, आपको यहाँ पर कौन से डिपार्टमेंट में दिखाना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर प्रोसेस दिया गया है। तो देखिए, यहाँ पे आपके सभी स्टेट्स आ रहे हैं जो कि, ठीक है, आप, आप यहाँ पे स्टेट्स की लिस्ट देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे AIIMS भी आ रहा है, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे पूरे भारत में AIIMS है, अगर आप यहाँ पे appointment लेना चाहते हैं तो आप इस पोर्टल के माध्यम से ले सकते हैं। और जो भी यहाँ पे डिफेंस के हॉस्पिटल्स हैं, आर्मी के हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ भी आप यहाँ पे appointment ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे लिखा गया कि फॉर डिफेंस पर्सनल ओनली, ठीक है। तो जो लोग यहाँ पे आर्मी से रिलेटेड हैं वो केवल यहाँ पर appointment ले सकते हैं। लेकिन अगर आप अगर आप यहाँ पे स्टेट में और AIIMS में आप यहाँ पे appointment ले सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश जो है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर उत्तर प्रदेश को हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। तो देखिए, उत्तर प्रदेश के अंदर जो भी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, बड़े हॉस्पिटल है, Govt Medical College है, उनकी लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर आप, आपका दिया गया डफरिन हॉस्पिटल कानपुर का यहाँ पे दिया गया है, AIIMS यहाँ पर रायबरेली है, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गोंडा का भी दिखा रहा है, बलरामपुर हॉस्पिटल लखनऊ है, district hospital Banda, district hospital Basti, district hospital Faizabad, district hospital Jhansi. तो जो भी उत्तर प्रदेश के बड़े हॉस्पिटल हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, मेडिकल कॉलेज है, उनकी लिस्ट जो है वो यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। यहाँ पे आप, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका डॉक्टर राम मनोहर लोहिया भी आ रहा है इसमें, और यहाँ पे doctor Shyama Prasad Mukherjee civil hospital भी आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आपका G S V M associated hospital हो गया, जे के कैंसर इंस्टीट्यूट हो गया, यहाँ पे के जी एम यू का भी यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिस्ट को देख सकते हैं, ठीक है। तो इनमें से आपको जहाँ भी आपको यहाँ पर, ठीक है, आपको यहाँ पर आपको यहाँ पे appointment लेना है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम यहाँ से किसी में एक में जो है वो हम यहाँ पे appointment बुक करते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर आप वहाँ पे फिजिकली जाने वाले हैं, देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि appointment for physical consultation with doctor, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे लिखा गया है कि न्यू appointment, ठीक है। अगर आप यहाँ पर पहली बार appointment बुक कर रहे हैं तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। चलिए ठीक है, तो अब यहाँ पे डिपार्टमेंट आ चुका है, ठीक है, कि आप यहाँ पर किस डिपार्टमेंट में दिखाना चाहते हैं। आ, आप यहाँ पे डेंटल में दिखाना चाहते हैं, ठीक है, आप यहाँ पे कार्डियोलॉजी में दिखाना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ पे डिपार्टमेंट आ चुका है। आप यहाँ पे नेफ्रोलॉजी में दिखाना चाहते हैं, ऑप्थेमोलॉजी में दिखाना चाहते हैं, तो यहाँ पे सभी जो डिपार्टमेंट्स हैं वो आ चुके हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको जिस भी डिपार्टमेंट में दिखाना होगा वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पर कार्डियोलॉजी हमने कर दिया है। अब देखिए कुछ इस तरह का जो पेज है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी आपका मार्च चल रहा है, ठीक है, और यहाँ पे लिखा गया है ग्रीन कलर में लिखा गया है अवेलेबल, यहाँ पे लिखा गया है not available और यहाँ पे लिखा गया है हॉलीडे, ठीक है। तो जो आपको यहाँ पर डेट दिख रही है एक मार्च, दो मार्च, तीन मार्च, चार मार्च से लेके और यहाँ पे आपका छब्बीस मार्च तक, इसमें आपको appointment नहीं मिल सकता है। और जो यहाँ पर ग्रीन कलर का आ रहा है इसी में आपको appointment मिल सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पे डेट को जो है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद जो आपका यहाँ पे आगे का प्रोसेस होगा वो यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल हमको यहाँ पर appointment बुक नहीं करना है, लेकिन आप इस तरह जो है वो आप यहाँ पे online appointment बुक कर सकते हैं। OPD की जो appointment है आप उसको ले सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें और आपको हेल्थ आईडी कैसे बनानी है इसको लेकर मैं एक अलग से वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। तो आपको ये वीडियो जरूर से पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, ठीक है, रिलेटिव्स हैं, उनके साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।